हाई फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप लोग का स्वागत है आज की वीडियो में मैं आप लोग को दिखाने वाली हूँ आप अपने करेंसी नोटों को कैसे भाईडस और बैक्टिडिया फ्री कर सकते हो आज कल का करोना का जो मोह हमारी चल रहा है इसमें करेंसी नोटों को वह पक्रिडिया फ्री करना और साइन्टेस करना बहुत ही जरुरी है कि चलिए दोस्तों देखते हैं कि हम करेंसी नोटों को कैसे बैक्टिडिया फ्री और सनीटेस कर सकते हैं तो फौस्ट की पानी में मैंने थोडा से करके band wash water बना लिया और दूसरे step यह वैर पीनाइल water यह domestic नमैंज है करो हडग कर में होते है इस पॉल के पानी में वैज nouveau बना लियर और ढश्षा स्टेब उभे टोल का पानी इस पॉल की पानी में मैंने थोरा सा डेटल मिला की डेटल वाटर भी बना लिया और चौत्ता स्टेप जो है वह है प्लेन वाटर इस पॉल की पानी में मैंने कुछ भी नहीं मिलाया और पीट स्टेप जो है दोस्तों वह है आईरनिंग गिला नोटों को सुखाने के लिए हैं पहले दोस्तों हम लोगों को नोटों को साफ करना जरूरी नहीं था मतलब नहीं साफ करना से भी चलता था कोई भी नोटों को नहीं साफ करते लेकिन अभी का जो करोना वाइरस का जो महामारी चल रहा है इसमें नोटों को साफ करना बहुत जरूरी है कि दोस्तों यह नोट हो होकर हमारे हाथों में आते हैं तो इसमें बहुत भाइरास पेक्टरिया और रहते हैं तो यह जो करोना भाइरास फैलने में नोटों भी बहुत बड़ा जो है योगदान है गाइस मेरे मानों तो आप लोगों को खुद के साथ साथ आपके नोटों को भी ऐसे बाहर से आने के बाद ऐसे सफ करना जरूरी है तो मैंने जो होता है हैंडवाश पानी जो बनाया था उसमें मैंने नोटों को डिप कर दिया फिर उसके बाद उससे उठा कर मैंने फिनल वाला वाटर में नोटों को ऐसे आहिस्ता से डिप कर दिया तो एक दम आहिस्ता से करना होगा क्योंकि द प्रिंटिंग भी खड़ाप हो सकता है दोस्तों तो ऐसे ही मैंने आहिस्ता आहिस्ता करके एक के बाद एक स्टेप में मैंने नोटों को डिप कर रही हूं तो फिनेल वाटर से उठा के मैंने डिटोल वाटर में नोटो को डिप कर दिया फिर इसके बाद मैंने डिटोल वाटर से साधा पानी में सपेद पानी में इसको जो है प्लेन वाटर में नोटो को डिप करेंगे तो ऐसे जो होता है बिमारी फैनले का डर्ड थोड़ा कम हो जाता है और जो हमारी जो चल रहा है इसमें जो खत्रा है नोटों से वो ही थोड़ा कम हो सकता है दोस्तों ऐसे ही मैंने सारे नोटों को जो है डिप कर दिया और अभी जो है तेन वाटर से नोटों को उठाके गिला नोटों को मैंने कॉटन की कप्रे के उपर ऐसे रख दिया है तो ऐसे नोटों को रख के उपर से कॉटन के कप्रा ऐसे मैं डाल दूंगी मैं डायरेक्ट नोटों के उ नोटो का shape और printing भी जो हो सकते हैं इसलिए उपर से cotton के कपड़ा ऐसे डालके मैंने इसको ड्राइब किया और इसी तरह से मैंने नोटो का दूसरा साइड भी ऐसे पलत लिया और इसके पर फिर से ऐसे कपड़ा डाल के मैंने दूसरे साइड भी ऐसे ड्राइब कर लिया बहुत अच्छे से ऐसे मैंने आई यह देखिए दोस्तों यह नोड जो है एक्दम अच्छे से ड्राइब हो गया इसमस्त वाइरस और बैक्टरिया फैलने का डर भी नहीं है एक्दम को पसंद आए तो लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए